हेलो एवरीवन वेलकम तो और यूट्यूब चैनल ओनलाइन स्पोर्ट हब आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा का MX DT 751 को कैसे एंसेंबल करते हैं और कैसे यूज करते हैं तो बने रहे हमारे इस वीडियो के साथ और वीडियो को आज तक देखें तो सबसे पहले आप देखेंगे यहां पर बिलेड है एक और साथ में एक बॉटल है तो सबसे पहले हम इसकी बॉडि को ओपन कर लेते हैं जहां पर हमें बिलेड और चैन को फिट करना होगा यह में पार्ट जैसे ही ओपन होगा तो आप देखेंगे यहां पर तो फ्रेंट्स चैन का जो पार्ट है उसको बहुत आपको ट्रीकी तरीके से इसको अड़ेस्ट करना होगा नहीं तो आपका प्लेड खराब हो सकता है चैन और बिलेड को आपको अच्छे तरीके से इसको फिट करना होगा वहां पर यह आप देख सकते हैं इसको चैन को आपको ऐसी मैच कर लेना है मैच करने के बाद ही आपको इसको अड़ेस्ट करना है अगर आप गल तरीके से इसको अड़ेस्ट करेंगे तो आपका चैन त भूट भी सकता है में पार्ट ही यही है इसका चैन फिट करने से पहले आपको जो गॉज है उसको फिट करना होगा यह इसलिए लगाते हैं चैन सा के साथ कि अगर थोड़ा डिस्टन्स रहे जो आप ट्रीज काटेंगे उसको डिस्टन्स रहेगा क्यूंकि इसकी बाटी पार्ट ट्रीज के साथ टच नहीं होगी लगाने के बाद आपको इसको अच्छे से फिट कर ले अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करेंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें आप देख सकते हैं इसको कुछ इस तरह से अड़ेस्ट करना होता है अगर आप गलत तरीके से इसको अड़ेस्ट करेंगे तो चैनल टूटने का खत्रा जदे रहता है इसको एक बार आप रोटेट करके देख लें उसके बाद आपको इसका जो मेन बाड़ी का पार्ट आपने निकाला था असको आप बंद कर लें बंद करने के बाद आपको इसको चेन को थोड़ी से टाइट करना होगा उसके लिए एक छोटा से स्क्रियू लगा होता है फ्रंट बॉड़ी पॉर्ट पर वहां से आप उसको लूज या टाइट कर सकते हैं चेन को तो दोनु आप जो नेट हैं इसको आप उपर से लगा के अच्छे तरीके से टाइट कर लें तो फ्रेंट्स टाइट करने के बाद इसको आपको चेन को चेन को थोड़ी सी टैंशन देनी होगी आप देख सकते हैं फ्रंट पर आप देखेंगे इसका एक सिग्रियू होगा जिसको आप रोटेट करेंगे तो वहां से आपका चेन टाइट और लूज होगा आप देख सकते हैं इसको क्लीर ली तो फ्रेंट्स हमारा चेन सा एसेंबल हो चुका है आप देख सकते हैं इसका चेन भी टाइट हो चुका है थोड़ा सो और टाइट कर लेता हम इसको तो फ्रेंट्स आप इसको अच्छे से टाइट कर लें टाइट करने के बाद आपको चैन की टेंशन देखनी होगी देखने के बाद आप देखेंगे यहां पर मेरे पास मैंने यह एच्पी का लाल गोड़ा इंजना लिया है यह पेट्रोल डीजर इंजन के साथ दोनों में यह वर्क करता है तो मेरे पास 500 ml है तो मुझे 260 ml इसमे तो इंजना डॉलने के बाद आपको इसमें पेट्रोल डालना होगा तो मुझे मैंने इसमें 260 ml इंजना डॉल दिया है आप देख सकते हैं करने के बाद इसको आप अच्छे से इसकी जो हैड है वो फिक्स कर लें ताकि वह लीकेज ना हो अच्छे से टाइट कर लें इसको आप टाइट करने के बाद जो चैंसा के साथ पॉटल दी होती है पेट्रोल मेजर करने के लिए उसमें आप 500 ml पेट्रोल डालने पहले डालने के बाद आपको टूटी आइल उसमें 100 ml मिक्स करना होगा जो इंजन की लाइफ बनाए रखता है उसमें इंजन की लाइफ बनी रहती है टूटी आइल डालने से तो आप सिर्फ पेट्रोल मत डालें इसमें पेट्रोल डालेंगे तो इंजन आपका खराब भी हो सकता तो उसकी लाइफ भी कम हो जाती है तो आप देख सकते हैं 500 ml से मैंने इसको बर दिया है बोटल को अब इसमें मुझे टूटी आइल डालना है यह आपको पैट्रोल पंप से मिल जाएगा इसलिए 20 रुपीज का पैकेट होता है आप देख सकते हैं इसको कुछ पैकेट में ऐस में 25 तो फ्रेंट्स टूटी आइल डालने के बाद आपको इसको अच्छे सेमिक्स कर लें शेक काड़ किया है आप देख सकते हैं बाटल को काड़ के उसकी मदद से मैं पैट्रोल डाल रहा हूँ तो मैंने पूरा पॉइंच सो एमल इसमें पैट्रोल और टूटी आइल डाल दिया है और इसको मैं अच्छे से अप्टाइट कर लेता हूँ उसके बाद आपको देखें कि यहां पर एक प्रबल टाइप है इसमें पैट्रोल आना चाहिए तभी आपका इंजन स्टाट होगा इसको दो-चार बार आप प्रेस करेंगे तो इसमें पैट्रोल आ जाएगा पैट्रोल एजैसね इसमें आता है तो आपको चोग लगा एक दो भार खिंचना है जास है जीस आप जोग आफ करके द्वारा से इसको पूल करेंगे तो आप देखें कि हमारा chainsa start हो चुका है और ready हो चुका है cutting करने के लिए आप देखें कि यहां इसको है तो फ्रेंट्स चलिए हम काटते हैं एक ट्री आप देख सकते हैं यह कैसे कितनी जल्दी एक ट्री को काट सकता है यह बहुत यह अच्छी company का यह जो है चेंसा है आप इसको परचेज कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूँगा तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें अगर MX Company के रिलेटिड या चेंसा के रिलेटिड आपका कोई भी क्वेस्टन है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट कीजिए मैं उसका रिपलाई दूँगा तो आप देख सकते हैं कितना शौर पह ये तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको अच्छी लेगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें तो चैंसा के रिलेटिड में और भी वीडियो डालूँगा तो आप उसको भी जुरूर देखें इससे पहले जो वीडियो डाली थी वो भी आप देखें अनवाक्सिंगी थेक्यो फर वाइचिंग माई वीडियो